तो दोस्तों एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है, मैं हूं vishvaa. तो आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि custom grid line कैसे क्रिएट करते हैं microsoft word में। तो जैसा कि आप देख रहे हैं सामने microsoft word का पेज ओपन है। अब अगर हमें custom grid line क्रिएट करना है तो हमको जाना होगा ऊपर लेआउट में। ये देखिए यहाँ पे ऊपर के ribbon में ये लेआउट का ऑप्शन दिख रहा है आपको, ठीक है। तो जब इस पर क्लिक करेंगे तो नीचे बहुत सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे शो करेगा। तो हमको जाना है लास्ट में अलाइन में। ये देखिए यहाँ पर अलाइन का ऑप्शन यहाँ पर आपको दिख रहा है, ये रहा अलाइन। इसके ड्रॉप डाउन पे क्लिक करेंगे तो नीचे बहुत सारे ऑप्शन हमको यहाँ पे दिखाई पड़ेंगे। तो हमको जाना है Grid Settings में, ठीक है। ये रही Grid Settings, तो इस पर क्लिक कर दीजिए तो Grid Settings का देखिए बॉक्स आपके सामने ओपन हो गया। आप यहाँ ध्यान से देखिएगा, हमें हॉरिजॉन्टल स्पेसिंग और वर्टिकल स्पेसिंग दोनों यहाँ पे जो आपको दिख रही है, इसको जो चेंज करना है। अब इसको अपने हिसाब से हम मैनेज कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम इसको अगर 60 कर दें यहाँ पे, ठीक है, यहाँ पे 60 कर देते हैं और नीचे भी 60 कर देते हैं। ये हमने 60 कर दिया। उसके बाद यहाँ नीचे से हम इसको ओके कर देते हैं और उसके बाद हम वापस चलते हैं अलाइन पे और ड्रॉप डाउन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद नीचे जब व्यू gridlines आप देखना चाहते हैं, जब आप व्यू gridlines पे क्लिक करेंगे तो आप देखिए कि gridlines जो है कस्टमाइज हो गई अपने हिसाब से। तो इस तरीके से हम ग्रिड लाइन को कस्टमाइज कर सकते हैं microsoft word में।